मैं Rameshwar Pandey आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ एजी स्टूडेंट power चैनल की तरफ से। आइए हम आज बात करते हैं एंटोमोलॉजी के बहुत ही रोचक पॉइंट मेटामॉर्फोसिस। अगर लोगों ने पढ़ा है तो उसमें कई टर्मिनोलॉजी बार बार घूमती है। एक उसमें आपका Larva, Pupa, ठीक। तो हम इसके सब्जेक्ट में थोड़ा पढ़ते हैं। हाँ, आप लोग ध्यान दीजिएगा कि मेरे इस वीडियो में एक क्वेश्चन जोन भी है, उसको आप ज़रूर देख कर जाइएगा, वो वीडियो के लास्ट में आपको मिलेगा। देखिए, आइए अगर हम बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात अगर आती है Larva के सब्जेक्ट में, तो Larva और Pupa के जो केस में अगर आप Larva की बात करते हैं तो Larva आपको अधिकतर किसमें मिलेगा? अधिकतर जितने भी क्लासिफिकेशन है मेटामॉर्फोसिस के, ज़्यादा से ज़्यादा स्पीसीज में मिलेगा। बट अगर हम Pupa की बात करते हैं तो बहुत कम में मिलता है, इसलिए उसका क्लासिफिकेशन भी कम है और उसमें हमको ज़्यादा याद भी नहीं करना चीज़ों को। आइए अगर हम इसमें बात करते हैं तो बेसिकली ये चार टाइप हैं इसमें, ठीक। चार टाइप किस तरीके से हैं, किस बिहाफ पर रखे गए हैं, ठीक। और अगर हम दोनों की बात करें तो दोनों एक हमारे फीडिंग एलिमेंट हैं, ठीक। एक के बाद के दोनों ही प्रोसीजर हैं और दोनों का एक नई स्पीसीज को आने में बहुत ज़्यादा वर्क है। अगर इसका वर्क शार्प नहीं होगा तो वो स्पीसीज आ नहीं पाएगी, ठीक। आइए बात करते हैं। तो जैसे अगर Larva के सब्जेक्ट में बात करते हैं तो इसको बोला गया है ये हमारा क्या है, सॉफ्ट एग है, ठीक। किसने बोला ऐसा भैया? इनके अकॉर्डिंग सेंड्रोन ग्रास जो है 1935 में इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया कि, कि फ्री लीव एम्ब्रियो एडॉप्ट, मतलब कि adopt for the various feeding. जैसा मैंने बोला कि ये स्टार्टिंग में ही फीडिंग के लिए, मतलब कि ये न्यूट्रिशन देने के लिए एग में बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस है, ठीक। अब इसी के बाद अगर हम बात करते हैं, ये सॉफ्ट एग है, एग के पहले से जो हमारा एग होता है वो एम्ब्रियोनिक स्टेज होता है, ठीक। अब इसमें ये एम्ब्रियोनिक स्टेज के बाद की बात है, ये चार टाइप के हैं। तो इसमें क्या है, प्रोटोपोड्स Larva जिसको निम्फ बोलते हैं, इसका निक नेम निम्फ है, ठीक। इसके क्या है, ये इनएक्टिव Larva है। इनएक्टिव Larva होने के साथ साथ इसमें क्या है कि अगर अर्ली फेज में अगर इसकी बात करते हैं तो ये इनएक्टिव पाया जाएगा। कौन सी फेज में? अर्ली फेज में, ठीक। और इसमें क्या होगा, अनडेवलप्ड रेस्पिरेटरी सिस्टम और नर्वस सिस्टम दोनों ही क्या होंगे, अनडेवलप होंगे। जब ये इनएक्टिव है तो दोनों ऑब्वियसली अनडेवलप होंगे। और ये इसका एक अगर एग्जाम्पल के रूप में अगर देखें तो ये इंसेक्ट का एक ऑर्डर है हेमीपेट्रा, ये दोनों आपका हेमीपेट्रा में ही पाया जाता है, ठीक। हेमीपेट्रा के इंसेक्ट ही लेते हैं। हाँ, अब देखिए पॉलीपोड का Larva की अगर बात करते हैं तो इसमें कैटरपिलर, अगर इसकी शेप की बात करें तो ये नॉर्मल इनएक्टिव शेप होता है, ठीक। इसी कैटरपिलर की बात करें तो इसमें गोल शेप आता है, ठीक, ढोलकनुमा। अगर हम इसकी बात करते हैं तो इसमें वेल डिफाइंड सेगमेंटेड बॉडी पाई जाएगी, ठीक, इसके आउटपुट में, और ये देखने में क्यूरिफॉर्म Larva की तरह दिखेगा। और इसका भी एग्जाम्पल हम देखें तो हेमीपेट्रा ही है, ठीक, ऑर्डर में ये ऑर्डर है, इंसेक्ट का नेम नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ठीक। अब इसमें है ओलिगोपैड। ओलिगोपैड की अगर हम बात करते हैं, ये Larva, इसको भी बोलते हैं ग्रूम, ठीक। अगर इसकी बात करते हैं तो यहाँ और यहाँ, यहाँ इनएक्टिव था, यहाँ डिफाइंड हुआ तो सेगमेंट बॉडी हुई, यहाँ क्या हुआ, वेल डिफाइंड होगा, हेड है उसका क्या हो जाएगा, कैप्सूल लाइक। जैसे मेरा हेड है तो इसमें कई टाइप हैं, तो कैप्सूल लाइक इसका हेड शो होगा स्टार्टिंग फेज में। और इसमें क्या है, कैडुलेल प्रोसेस जो है प्रेजेंट है, एक स्पेशल चीज और आपको मिल रही है, और इसकी प्रेजेंट होने की वजह से आपको दो क्लासिफिकेशन इसमें और इंटरनल मिल रहा है। अगर हम डीप में जाते हैं तो कैम्बिपोडियम फॉर्म और आपका स्टेनोकार फॉर्म, ठीक। इसमें क्या है, दोनों सेलोपेट्रा ऑर्डर के हैं, ये और ये दोनों में सेलोपेट्रा ऑर्डर है। अब सेलोपेट्रा में भी जो इनर ऑर्डर है तो उसमें क्या है, पॉलीफाइग्रा और यहाँ पे एडोफाइग्रा और न्यूट्रोपेट्रा, ये मतलब कि सेलोपेट्रा के इंडिविजुअल ऑर्डर हैं, ठीक। इंसेक्ट में ये सब ऑर्डर हैं, ध्यान दीजिएगा यहाँ बारीक पॉइंट, मैंने किसी भी इंसेक्ट का अभी तक नाम नहीं लिया है, सिर्फ क्लासिफिकेशन के ऑर्डर का ही नाम दे रहा हूं एग्जाम्पल में, ठीक। अगर हम इसकी और अगर डीपली अगर अच्छे से बात करते हैं तो इसका एक लास्ट अगर हम, क्योंकि हमने बोला चार पार्ट में है तो तीन, अभी चौथा पार्ट आपका है, ये यहाँ जितनी भी कमियां थी अब यहाँ पूरी हो जाएंगी, ठीक। यहाँ क्या स्थिति है, ये आपका है एडोडियस Larva है, यहाँ क्या था, गर्भ था, ये क्या हो गया, मैनगॉट हो गया। यहाँ क्या था कि ये इनएक्टिव था, इसका ढोलक नुमा शेप था, यहाँ हेड आपका मतलब बॉडी सेगमेंटेड हो रही थी। यहाँ क्या है स्थिति आ रही थी कि आपका हेड कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर हो रहा था, और यहाँ पर क्या था कि आपका जो, जो स्थितियां हैं वो क्लासिफिकेशन इंडिविजुअल आ रहे थे। बट यहाँ क्या होगा, यहाँ इन सारी चीजों से चीजें प्लस होती जाएंगी। यहाँ सी शेप और स्पेंडल विदाउट, इसके साथ अगर सी शेप है, स्पेंडल है, तो विदाउट क्या होगा, डेवलप हेड, मतलब कि इसमें सिर तो नहीं डेवलप हो पाएगा, पर उसका जो शेप होगा क्या होगा, सी और स्पेंडल शेप होगा। मतलब कि अगर आप फंगस देख रहे होंगे तो उसका फिलामेंट देखेंगे कुछ ऐसा शेप आएगा, ठीक। आगे इसमें बात करते हैं तो इसके भी जो है बेसिकली तीन क्लासिफिकेशन है। तो आप इसमें यूकोफेलगस, यूकोफेगस की अगर बात करते हैं, यूकोफेगस में आपका नेमिटोपेट्रा, नेमिट्रोपेट्रा ये जो, ये जो तीनों इसमें जो पूरा डिपेंड है, ये, ये डीपी पेट्रा ऑर्डर का है। कौन सा है? डीपी पेट्रा, ठीक। डीपी पेट्रा के ये सब सब ऑर्डर हैं। क्या है? सब सब ऑर्डर हैं, ये ध्यान दीजिएगा। तो ये सब ऑर्डर क्या है? निमिट्रो पेट्रा, ठीक। अब इसमें क्या क्या है, इसका एक और एक नाम है यूको सी फेलगस का एक और नाम है क्रियोलिबेटस, मतलब कि इसमें स्थिति ये हो जाती है कि ये जो हमारा स्थिति यहाँ पर आता है ये इन सबसे ज़्यादा एडवांस है, और एडवांस होने का ये इसका प्रोफेज है, ठीक। यहाँ पर स्पेंडल के साथ साथ उसका अगर कंप्लीट हेड नहीं है तो क्या क्या पाया जाएगा, उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम रहेगा, नर्व सिस्टम रहेगा, डाइजेस्टिव सिस्टम रहेगा, वो सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, कंप्लीट हो जाएंगी। क्योंकि अगर हम बात करें मेटामॉर्फोसिस में तो इन स्टेजों तक क्या नहीं हो पाता है, उसके विंग्स, फाइटिंग मसल्स, वो सारी चीज़ें डेवलप नहीं हो पाती हैं, ठीक। अगर आगे की बात करते हैं हेमिकोफेल्गस, जिसको एवॉइड इसका अदर नेम है, तो इसमें भी आपको ट्रिप्लोडी, ट्रिप्लोडिडिया, मतलब कि ये इसका सब फाइलम है, किसका, डिप्लीपेट्रा का। अगर आप सब भूल जाते हैं तो आप डिप्लीपेट्रा लिख सकते हैं, सबसे आसान रहेगा, ठीक। आगे आते हैं अब एक्रिलियोप्लस की, इसमें है आपका मैस्कुलोवॉइड, ठीक, इसका अदर नेम। इसमें क्या है, साइक्लो फेलिफा, साइक्लोफेलिफा, मतलब इस, इसका भी वर्क इन्हीं की तरीके से है, इसमें धीरे धीरे फेज चेंज होता रहता है। बट ये ध्यान देंगे कि किसी में भी विंग्स डेवलप नहीं होगा। क्या नहीं डेवलप होगा, विंग्स, विंग्स पैड डेवलप होंगे और सेक्स ऑर्गन भी डेवलप नहीं होंगे, ठीक। अगर हम अब बात करते हैं प्यूपा की, ये क्या था, ये अधिकतर में शामिल रहता है, फोर स्टेज थ्री स्टेज दोनों मिल जाएगा। बट ये क्या है, जहां फोर स्टेज रहेगा सिर्फ वहीं ये मिलेंगे। इनका अदर नेम कोकून भी है, ठीक। अगर हम इसकी बात करें प्यूपा, तो ये लैटिन वर्ड डॉल से बना हुआ है, क्योंकि इसका शेप भी कुछ डॉल लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक। ये क्या है, अगर हम इसके विषय में समझें तो ये जो इसका स्टेज है वो मैच्योर और इमेच्योर स्टेज के बीच का जो लाइफ पीरियड है वो प्यूपा बोला जाता है। ये इसके भी टू टाइप्स हैं, डेक्टिटियस प्यूपा, अगर इसको प्लूरल में बात करते हैं तो इसको प्यूपे बोल देते हैं, ठीक। और एक एडेक्टिटियस प्यूपा। डेक्टिटियस प्यूपा की बात करेंगे तो अगर आपने मैंडिबल्स का मेरा वीडियो देखा होगा माउथ पार्ट का, तो मैंडिबल्स एक माउथ पार्ट का एक क्या है, ऑर्गन का एक क्लासिफिकेशन है, उसमें एक पोर्शन आता है आर्टिकुलेट, आर्टिकुलेट आता है, तो यहाँ आर्टिकुलेटेड रहता है, मतलब कि वो बेसिकली सपोर्टेड रहता है। अगर वो सपोर्टेड है तो वो डेसिडियस प्यूपे में आएगा, अगर सपोर्टेड नहीं है तो वो एडेसिडियस।
प्यूपे में आएगा, ठीक। अब इसके यहाँ क्या है एग्जाम्पल में आपका न्यूक्रो डिपेट्रा, म्यूको डिपेट्रा, ट्राइको डिपेट्रा, इस तरीके से करके पूरी सीरीज है, ठीक। अगर हम यहाँ बात करते हैं तो इसके क्लासिफिकेशन में भी इंटरनल तीन क्लासिफिकेशन है। यहाँ आपको हम बता दें हमारे एंटोमोलॉजी में जो चीजें इनकम्प्लीट, जैसे कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस और इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस, कंप्लीट में क्लासिफिकेशन नहीं है, पर जहाँ इनकम्प्लीट आ गया वहाँ बहुत ज्यादा क्लासिफिकेशन हो जाता है। जैसे यहाँ डेसी डेक्टिडियस था तो यहाँ क्लासिफिकेशन नहीं था, पर जब एडेक्टिडियस हुआ तो क्लासिफिकेशन ऑटोमेटिक बढ़ गया। तो मतलब हमको जहाँ इनकम्प्लीट है वहाँ ज्यादा वर्क करना पड़ेगा, ठीक। तो अब यहाँ देखिए एक्रीडेटेड, इसमें हाइमोपेट्रा, सेलोपेट्रा का ही ये सब पार्ट है, मतलब इसमें दो में सेलोपेट्रा जो है वर्क करेगा, ठीक। ये मैं एग्जाम्पल की बात कर रहा हूं, ये सभी एग्जाम्पल इंसेक्ट के ऑर्डर हैं, ठीक। अब ऑब्लिगेट, इसमें क्या है आपके ऑब्लिटेट में क्या है आपके, ये इसमें लिप्लोपेट्रा और सेलोपेट्रा ऑर्डर हैं। अगर हम इसकी बात करते हैं को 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 एक्रीडेट की, तो इसमें क्या है हमारे सेलोफाइगस जो जितने भी हमारे डिप्लोपेट्रा के इंटरनल जो स्टार्टिंग फेज के प्री फेज के ऑर्डर हैं, सब ऑर्डर हैं, वही इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। यहां मैंने कुछ के नाम शो किए हैं, अगर आप डीप पढ़ने जाएँगे तो बहुत सी चीजें हैं। आइए अब हम आप लोग बहुत चीजें समझ चुके होंगे, अपने क्वेश्चन जोन पर आते हैं। तो क्वेश्चन जोन में हमने सबसे पहला क्वेश्चन रखा है कि larva of house life is called, ठीक। तो हमारे हाउस लाइफ में किस टाइप का Larva पाया जाएगा, तो वो है मैनगॉट्स। मैनगॉट्स ये रहा आपका, ठीक। ये आपका आ, अगर हम बात कर रहे हैं the pupa of the butterfly, house fly या बटरफ्लाई, अंतर है, ये तितली हो गया, ये मक्खी हो गया, ठीक। तो यहाँ की अगर बात करें प्यूपे में, क्योंकि यहाँ कम क्या है, ये फोर स्टेज मतलब कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होगा, यहाँ इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होगा, ये भी क्लियर हो रहा है साथ साथ, ठीक। तो यहाँ क्या है आपके पास <clears throat> क्लाइसिस क्लाइलेसियस है, जो इसमें एक स्पेसिफिक वर्ड है, ये क्लासिफिकेशन का पार्ट नहीं है, एक स्पेसिफिक वर्ड है जो बटरफ्लाई में स्पेसिफिक कैरेक्टर पाया जाता है, ठीक। अगर हम बात बात करें larva of the webs called, तो इसमें एफिड है, ठीक, एफिड एक इंसेक्ट भी है जो यहीं से निकल रहा है, ठीक। अगर हम बात करते हैं the nymphs विच, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चौथा, इसको ध्यान दे दीजिएगा। The nymphs which live in water, कुछ ऐसे भी हमारे निम्फ्स हैं जो वाटर पर डेवलप करते हैं Larva, उनका लाइफ साइकिल जो है चलता रहता है, तो वो क्या है, नेट्स हैं। क्या है, नेट्स हैं, ठीक। अब ये सबसे जनरल क्वेश्चन है, ये सबका डाउट क्लियर करने के लिए मैंने रखा है इसको। Nymphs and adult stage also called, तो इमेच्योर और इमिगो, मतलब कि इमगो एक वर्ड चलता है यहाँ पर, जो आप अगर फोर स्टेज वाले में पढ़ेंगे कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस में तो इमगो जगह जगह किताबों में मिलेगा, अगर आप इनकम्प्लीट पढ़ रहे हैं तो आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक। इन दोनों का सेंस एक है। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने पूरे टाइम वीडियो में बने रहे और इसी के साथ हम लाते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।